एक प्रिए है कि जो कानून वापसी लिया भारत सरकार दे उस पर सैयुग तुमोर्चे ने भी विचार करा कि भाई कानून वापसी लिया और भारत सरकार एक बाचीत की लाइन पर आई है तो जो हमारे प्रस्तावित कारियकरम थे कि हमें आगे प्रोग्राम कैसे करना है तारिक का तीन कानून है यह भी आउसमा आजाएंगे और उम्मेद है कि यह वहाँ से रिफील हो जाएगा आब ही साड़े-गुक्त किसान हमारे सही हुए है उसमें भारव सरखार ने कोई जवाब-नाहीं दिया जो हमारे उप्पर मुकदम हैं उसमे कोई जवाब नहीं दिया जो लखीम पूरी खिरी की गटनबंड है इसमें कोई जवाब भी दिया और कि मुश्य कानून के साथ में थी जो बार-बार यह कहते हैं मत वह लो क्योंकि एमस्पी ही सबसे जादे लू ट एमस्पी पहोती है किसान की तो उससे भारत सरकार बचने चाहती है कि वो हमारा बड़ा इसुफ प्राइटी पह है कि एमस्पी को लिगल कानूनी loyalty भारत सरकार दे उस पर पूरे देश की निगाए उस पर हैं सप्रेश के माध्यमसाम कहना चाहते हैं भारत सरकार को yangka को डील कारेंटी का रांथ करकार्य को कानुन बना कदें इसके बाद में एक committee बनेगी जो दूसरे मामले होंगे वो छेच सीड मीलिका हो पैसे़ साइड मीलिका हो वो दूथ डेरी वाला प्लान हो या के सीची वाला मामलों जो भी भारत सरकार ने स्वार्णे की सांómo रषग किसार की होनी है तुब पर दूसरे माम लो को इंसा लग माम लो देखे हैं यह भी हमारी डिमांड भारत सरकार से हैं उस पर जितना जल्दी वे फैस्टना ले ले अधूना ठीक है नहीं तो उससे उससे जोब से जैसे ऐसे एक पहले से करते हुए में आप से जहीं करें nuestro कुछ मरोगे से वह एक से और राव मिलोग आम समाझ से उसी सिस्टमTime जैसे जत्यबंदी भारा चानी है एक दिन मुक्ारोан के थोушки कर दोपशती करनी है पर ने पर नदे पूरे इससी सिठम से आप लगाले पूरे दिसंबर तक के फिर एक अगुंदी जैसे रूटीन के लगते रगेजाए और अरेंदर जी हैं अबधर अरंदर लाक्षवाल जी जो अपने परजिडेंट हैं पंजाब के हैं अपने और लोग हैं और सईथ कमोर्चे के लोग यहां पर हैं जो आपका कोश्चन होगा जिसे भी होगा वो इस कोश्चन का जवाब देदेगा जो आज हर्याने के मुखमंतरी मोदी से मिले हैं आप किसानों को लाब देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते हैं आप जो तीन कानून बनाओंगे उसमें कहते हैं किसान के फाइदे कानून है वह नहीं दे रहे हमको बार्किट्रेट दे तो इसका मतलब यह कि अनाज को लूटने का प्रोग्राम भारत सरकार की सहमिति से बना जा रहा है मनोहर लाल खटर बो रहे हैं नहीं देंगे वो भी मोदी जी से मिलके आएं कल और आज उन्होंने ब्यान जो यह गैंग है इनका गैंग का पता तो अभी छो लगा इसका मतलब भारत सरकार और जो इस टरे की स्टेट गोर्रमेंट है वे इस गैंग में सामिल है ने आज से 40 से 50 साल पहले बड़े व्या पारीन का कब्जा अनाजबाता था और वह खेत पही अनाजबजा करते थे आज भी पॉलिसी कि जाना चाहते हैं कि आनाज पे खेत पे ही किसान के खेत पे बड़े उद्योग पत्व का कब जाओ इसलिए गोदाम मनाएं गये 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 जो भी इस पी का विरोध करेगा वो गैंग में सामिल है जब हमको बता सकते हैं यह भी के अपको लग रहा है कि दो विदास्भा चोने आने वाली हैं चनाव उसको लेकर उसको लेकर यह वला पैसला लिया गया है कि कहीं ना कहीं हमारे हाद से कुर्शी निकल जाये लो ने जितना काम कर दिया उसको कर देंड वो कैसे कर दिया कि सुलरत कर दिया जोए हैं अब कहा लड़ाई जिती है करो ना ओर तीन काले कानून एक विवारी थी उसके खिलाब भी लड़ाई लड़ी गई इसके खिलाब भी लड़ाई लड़ी गई यहां डेट साल में बीमारी यहां कोई पुरानी नहीं थी करोना के साथ आई करोना के साथ में सब ने जंग लड़ी इस बीमारी के साथ में भी जंग लड़ी सब्सक्राइब करना चाहते हैं लेकिन वे बात नहीं करना चाहते हैं किसानों को बदराम करके किसानों से कोई बात चीतना कर रहे हैं और इनको ऐसे घर भेज़ दो सर्सिधे लगद में कहें तो क्या अगर 39 को बिल माफ हो जाते हैं तो धरना जाड़ी रहेगा जो भासा है कोण से स्कूल में एक ही ट्रेनिंग ले रखी समन है नहीं जो वो सकार क कि बिमारी थे तीन काले कानून वह भी मारी खताम होगी तर ना जो है धरना किसान के बुद्दों के लिए हैं दस दिन चैनल वालूप पर प्रोग्राम चलेगा उसके लिए पूरा देश का किसान तयार रहना एक कोस्चन बुद्जेंगे के वही कानून खतम होगे किसान घ परत रहेगा अगर यह कोश्चन करेंगे तो हम मौन परत करेंगे और कोई राज दिए एक और सवाल है इससे जुड़ा कोश्च कहते हैं कि इसमें जो है खर्च बहुत ज्यादा हो जाएगा कोई खेती कर रहा है कि जो एकोनुमिस्ट साथी मंजिल पर बैठ के देश के किस रहनिती रहेगी पहले पंजाब में बाइकर्ड करने का अलान किया गया था जिस दिन आचार सहेता लग जाएगी उस दिन बता देंगे क्या रहेगी जो अशीश जो लखीमपुर की रिकांड में उनको आपने का कि मंदरी मंदल से परखास किया जाए लेकिन वह अभी भी पर कोई बात निकरते हैं तो इसके लिए हर जगे जो देश में चर्चा होती है यहां पर भी हमायत तो उसका नाम आया कि उसको परखास करो तो नहीं करेंगे जब तक वो नहीं होगा उसको न्या ही नहीं मिलागा लाकीमपुर को तो हमेशा उसका नाम लिया जाता रहेगा संयुक्त किसान मोचे की तरव से MSP को छोड़के एक MSP बहुत बड़ा हुदा है इसके इलावा कुछ और से प्लैनि के लिए किसान कुछ हाल हो सके जैसे अमरिसर की अगर बात करें बाटर की बाटर की यहां पर खुल जाता है तो यहां से अट उमाटर सब्जी और जो अपिस्तान का खायर है उसको में बंद करते हैं वह भी तो आई रहा है दे हमारे किसान का टमाटर नहीं आ सकता यहां से जो सब्जीर वह जासिक्सी वह बंद है लेकिन वहां से समाना आ सकता है इसका मतलब क्या होगा कि महां को फाइदा देना चाहरे और अपने किसान को नु ठीके पर दे और बड़ी कंपनी यहां पर खेति करें यहीं तो प्लान है पाकिस्तान की जनता को फाइदा होगा बोधी सरकार की प्लान है लेकि हिंदूस्तान का किसान का फल फरूट वहां ना जा सके तो इसलिए रोक है इसका प्राली का मुद्धा जिस पे अपराद तो उसके उसके उसपर उन्हें दे दिया वियां एक कैसा बोड़ के पार की हजार चेसो एकर जमीन है चार साल से उनका मौब पैंडिंग है वो बंजाब की जो काफी दिल्ली भी गए लिए लिए कोई केंडर से बात ही क्योंकि काफी ज़्यादा मोट बन लिए उसमें यह अन्दोलन शुरू हुआ उससे पहले इन किसानों की बातचीत होनी थी होम मनिस्टर से बीच में यह आंदोलन चिड़ गया और उस संबंद में बातचीत नहीं हो पाई यह जैसे ही यह इसू आएगा या भारसरकार बातचीत करेगी तो यह इसू हमारी प्रायथी पर है और पहले वे किसान आए थे जो जम्मू पास्मीर के आसपास के किसान थे वे किसान हमारे पास हमाये थे और इसी तरह की प्रोब्लम पूरे बोर्डर छेतर में होगी परदान मंत्री के बाशन हुआ था कि कुछ अलगाववदी ताक्ते इस अंदोलन के अंदर है क्या लगता है कि अलगावदी थाक्तों को लेकर इस तरह का डिसीजन नि कहां है वे ताक्ते नि पर्दान मंत्री जी ने बोला तरफ सरकार को क्या मतलब जो है उनकी तरफ से जो है उनके लिए क्या मांग की ज़िए उनको लिए मांग करी कि अपनी बात रख सकते हो ना कि यादगार बनाने की मांग भी की जाएगी यादगार बनाने की बात करी जमीन हम चाहते हैं के बारत सरकार जमीन दे और उनका एक इसमारक वहां पर बनाएं जो यह लडाई संजुक्त मोर्चे ने आपको देखा बार्डर सिंगु बार्डर साभी ने मिलकर लड़ी तो इन फ्यूचर लंबी इसके बाद जिसी तरह ही काम करेंगा इसी तरह पूरे देखके कि सांजुचे पहले तो कहते थे कि बारत पंजाब का और अर्याने का प्रूमेदी है कि संजुक्त मोर्चे एक खटा रहेगा एक अतना कोई बंदर के रड़ा कुद का बाधिया तो उसका क्या करेंगे एक अतना जा सके कि प्लान है राजनिति का प्लान नहीं है अरे हमने बता दूदिया एक अतना भुदक चसे बही इसके लोग से हैं संजुक्त मोर्चे पर विश्वास रखना संजुक्त मोर्चे खटा है यह देश की लड़ाई लड़ाएगा अगर सरकारे जो भी सरकारे ठीक होगी देलेगी जंता बहुत होसी आ कमेटी नहीं कमेटी ग्यारा साल पहले बढ़ेगी थी दोजार ग्यारा में इस जो एक फाइनेंसल कमेटी बनी थी उसमें और भी मुख्यमंत्री थे और इनोंने एक प्रस्ताव दिया था कि करने कानून बना चाहिए वह फाइल वहां पर रख्यों यह उसमें गारंटी कानून बना दे जब वकालत गरी उसमें प्यश्टी गरी रोने तो नहीं कमेटी की जोड़ती थी तो नहीं कर सकते तो खेद उनसर उनसर मांगी व्यापार्यूस उनसर मांगी उनके गोदाम बनवाया दिया पैसा खरच करवाया दिया हमें लूट का समान उस बड़ी तिजोरी में नहीं रख सके हमानाज उसके लिए खेद पर कट करा आज देश का किसान सब्सक्राइब यह जैसे बीज़ते बंदियां हैं सरकार की शुमूलियत कम करके सब्सक्राइब यह तेकारी जोटी किसे ऑपर पिस्टान की इस समभव नहीं इसे बुर्द देश lights एनसर करने सब्सक्राइब पनेड जाएं जिसे की निर्भरता के सarbeiten सटकरकर जह सब्सक्राइब कम मैं सब्सक्राइब के की तरफ से कि पाड़शन आने टके हूं पड⋅ सब्सक्राइब करें कि यह सीड कानून ले करना चाहते हैं सीड पैसे साइड विल दूद की एक पोडिसी तो यह हम इस पे भारस सरकार से बातचीत करना चाहते हैं उसी के लिए हमने कमेटी की बात करें कि अधिक के पंजाब ले असी कैना माफी किती जावी दूजिएं सब्सक्राइब कर निकल रही हैं उदेली सनू मुँआव हजा सब्सक्राइब जैसे आपने किसानी का मुद्दा उठाया है ऐसे कोई और इसे कई और वपारी है जैसे वह appreciate मुद्धा Aww किसानी का मुद्धा है और उभी मुद्धे और सब्सक्राइब जाए ओघृ uit